प्रश्न तेरह, बारह आदमी आठ पूर्णांक चार बटा पाँच मीटर लंबी खाई को एक दिन में खोद सकते हैं, तो कितने आदमी बाईस मीटर लंबी खाई को एक दिन में खोदेंगे? तो हम लिखेंगे यहाँ पे माना कि माना कि एक्स वन बराबर, माना कि एक्स वन बराबर बारह आदमी, बारह आदमी, तो एक्स वन बराबर हम क्या मान लेंगे, बारह आदमी, और बाई वन, तो बारह आदमी जो है आठ पूर्णांक आठ, ये आठ पूर्णांक चार बटा पाँच मीटर लंबी खाई को एक दिन में खोद सकते हैं। तो बाई वन बराबर हम लिख लेंगे आठ पूर्णांक चार बटा पाँच, आठ पूर्णांक चार बटा पाँच मीटर, यानी पूर्णांक तोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ बजे चालीस चार चौवालीस, आठ बजे चालीस और चार चौवालीस बटा पाँच मीटर। तो बारह आदमी जो है चौवालीस बटा पाँच मीटर लंबी खाई को एक दिन में खोद सकते हैं। तो इस तरह हम लिख लेंगे एक्स वन बराबर बारह आदमी मान लेंगे और बाई वन बराबर चौवालीस बटा पाँच मीटर, यानी आठ पूर्णांक चार बटा पाँच मीटर। अब कॉमा देंगे यहाँ पे। अब एक्स टू तो कह रहा है कि कितने आदमी बाईस मीटर लंबी खाई को एक दिन में खोदेंगे, तो कितना आदमी, तो देखिए यानी एक्स टू हमें निकालना है। तो एक्स से आदमी को हम मान रहे हैं, देखिए एक्स वन बारह आदमी माने हैं तो एक्स टू में भी आदमी ही होगा, एक्स आदमी है और बाई से हम माने हैं मीटर, यानी कितना मीटर खाई खोद रहा है जो, तो बाई टू बराबर बाईस मीटर, बाईस मीटर। तो देखिए इसको हम इस तरह समझेंगे, यानी चौवालीस बटा पाँच मीटर लंबी खाई को एक दिन में बारह आदमी खोद देता है, तो बाईस मीटर लंबी खाई को एक दिन में कितना आदमी खोदेगा, ठीक है। तो आदमी को एक्स से और मीटर को बाई से मानेंगे, तो देखिए बाई वन में मीटर हो गया और बाई टू में भी मीटर, और एक्स वन एक्स टू आदमी हो गया। तो एक्स टू हमें निकालना है, तो ये कौन सा है, अनुक्रम विचरण है कि व्युत्क्रम विचरण है, कैसे पता चलेगा? तो देखिए अगर एक दिन में आदमियों की संख्या को बढ़ा दें, अगर बीस आदमी हो जाए तो और लंबा खाई खोदेगा, ठीक है। तो आदमी बढ़ रहा है तो खाई का लंबाई भी बढ़ रहा है, ठीक है, और आदमी कमेगा तो खाई का लंबाई भी कमेगा, ठीक है। तो एक राशि बढ़ रहा है तो दूसरा भी बढ़ रहा है, दूसरा अगर कम रहा है तो एक राशि अगर बढ़ रहा है तो दूसरा राशि भी बढ़ रहा है, और एक राशि अगर कम रहा है तो दूसरा राशि भी कम रहा है। जैसे ज़्यादा आदमी होगा तो ज़्यादा लंबा खाई खोदेगा एक दिन में, क्योंकि एक ही दिन का बात कर रहा है, ठीक है। तो ज़्यादा आदमी तो ज़्यादा लंबा खाई खोदेगा एक दिन में, कम आदमी तो कम लंबा खाई खोदेगा एक दिन में, ठीक है। तो ये अनुक्रम विचरण में है, तो हम लिखेंगे यहाँ, यहाँ एक्स और वाई, एक्स और वाई अनुक्रम विचरण, अनुक्रम विचरण में है, यानी एक्स और वाई अनुक्रम विचरण में है। कैसे? तो एक्स बढ़ रहा है तो वाई भी बढ़ रहा है, एक्स कम रहा है तो वाई भी कम रहा है, ठीक है। यानी एक राशि बढ़ रहा है तो दूसरा राशि भी बढ़ रहा है, और एक राशि कम रहा है तो दूसरा राशि भी कम रहा है। तो इसका मतलब हुआ कि अनुक्रम विचरण में है। तो अनुक्रम विचरण का सूत्र होता है, तो यहाँ पे देंगे अतः एक्स वन बटा वाई वन बराबर एक्स टू बटा बाई टू। तो देखिए एक्स वन बटा बाई वन बराबर एक्स टू बटा बाई टू होता है। अनुक्रम विचरण में अगर दो राशि है एक्स और वाई है तो उसका सूत्र, तो एक्स वन के सामने एक्स टू लिखेंगे और वाई वन के सामने बाई टू लिखेंगे, यानी एक्स वन बटा वाई वन बराबर एक्स टू बटा बाई टू होगा। तो एक्स वन कितना है? बारह आदमी। एक्स वन कितना है? बारह। देखिए एक्स वन बारह है, वाई वन है चौवालीस बटा पाँच मीटर, पूर्णांक हम तोड़ लिए थे। और एक्स टू हमें निकालना है, बाई टू है बाईस मीटर। तो एक्स वन के जगह पे बारह लिख देंगे बटा बाई वन के जगह पे चौवालीस बटा पाँच, बाई वन के जगह पे क्या लिखेंगे? चौवालीस बटा पाँच बराबर एक्स टू हमें निकालना है, एक्स टू निकालना है, बाई टू कितना है? बाईस मीटर, इस तरह लिख लेंगे, ठीक है। तो बारह बटा चौवालीस बटा पाँच, तो एक्स वन कितना है? बारह, बाई वन है चौवालीस बटा पाँच, एक्स टू निकालना है और बाई टू दिया हुआ है बाईस, तो तिरछा गुना होगा। देखिए बराबर में जब हो तो तिरछा गुना कर लेते हैं, तो चौवालीस बटा पाँच गुना एक्स टू हो जाएगा, यानी चौवालीस बटा पाँच गुना एक्स टू बराबर बाईस गुना बारह। तो जब इस तरह लिखा हो तो क्या करते हैं, तिरछा गुना, तो चौवालीस बटा पाँच एक साथ है यानी बटा में है, तो चौवालीस बटा पाँच एक्स टू के साथ गुना हो जाएगा और बारह और बाईस गुना हो जाएगा, इस तरह लिख लेंगे।
तो यहाँ पे एक्स टू बराबर कितना हो जाएगा, अतः एक्स टू बराबर बाईस गुना बारह, बाईस गुना बारह बटा, अब देखिए पाँच भागा में है एक्स टू के साथ, पाँच भागा में है तो पाँच गुना में हो जाएगा, यानी यहाँ पे लिख लेंगे। और चौवालीस एक्स टू के साथ गुना में है, देखिए चौवालीस ऊपर है तो चौवालीस एक्स टू के साथ गुना में है, तो चौवालीस को अगर बराबर के दायां तरफ भेजेंगे तो भाग में हो जाएगा, यानी यहाँ पे तो बाईस दूना चौवालीस काट लेंगे, दो छक बारह, यानी कितना आ गया छः पचे तीस, यानी तीस आदमी हो जाएगा। एक्स टू बराबर कितना हो जाएगा, तीस आदमी। तो इसका मतलब हुआ कि बाईस मीटर लंबी खाई को एक दिन में तीस आदमी खोद सकता है, तीस आदमी खोद देगा। तो इसको अब हम इस तरह समझेंगे, तो चौवालीस बटा पाँच मीटर लंबी खाई एक दिन में बारह आदमी खोदता है, तो बाईस मीटर लंबी खाई को एक दिन में तीस आदमी खोदेगा, यानी एक्स टू बराबर कितना आ गया, तीस। तो इस तरह हम इसको हल करेंगे। प्रश्न चौदह, बच्चों की किसी पार्टी में पाँच बच्चों के बैच में आठ केला देना है, यदि चालीस बच्चे पार्टी में उपस्थित हों तो कितना केला देना होगा। तो हम सबसे पहले यहाँ पे लिख लेंगे माना कि, माना कि एक्स वन, एक्स वन बराबर पाँच, पाँच बच्चे, एक्स वन बराबर पाँच बच्चे, कॉमा देंगे, बाई वन, बाई वन बराबर आठ केला, अब इस तरह कॉमा देंगे। फिर एक्स टू बराबर चालीस बच्चे, चालीस बच्चे कॉमा देंगे, फिर बाई टू, बाई टू बराबर हमें निकालना है, यानी दिया हुआ है कि पाँच बच्चे को आठ केला देना है तो चालीस बच्चे को कितना केला देना होगा। पाँच बच्चे को आठ केला तो चालीस बच्चे को कितना केला देना होगा, ये प्रश्न है। तो बच्चा जो बच्चा को एक्स मान लेंगे, देखिए एक्स वन पाँच बच्चे तो एक्स टू चालीस बच्चे, एक्स में बच्चा रहेगा, देखिए एक्स वन एक्स टू में बच्चा रहेगा, यानी एक्स वन में पाँच बच्चे तो एक्स टू चालीस बच्चे, और बाई रहेगा केला, यानी बाई वन बाई टू से केला को ले लेना है, तो एक्स वन के नीचे बाई वन लिखेंगे क्योंकि पाँच बच्चे में आठ केला बांटा जा रहा है, पाँच बच्चे में आठ केला, तो एक्स वन के नीचे बाई वन लिखेंगे, तो पाँच बच्चे में आठ केला तो चालीस बच्चे में कितना केला, यानी बाई टू हमें निकालना है। तो देखिए ये पहले हम ये समझेंगे कि ये अनुक्रम विचरण में है या व्युत्क्रम विचरण में, तो कैसे पता चलेगा। तो कम बच्चा तो कम केला, ज़्यादा बच्चा तो ज़्यादा केला, यानी अगर बच्चा कम रहेगा तो कम केला देना होगा, बच्चा ज़्यादा रहेगा तो ज़्यादा केला देना होगा, यानी एक राशि बढ़ रहा है तो दूसरा राशि भी बढ़ रहा है, एक राशि कम रहा है तो दूसरा राशि भी कम रहा है, यानी ज़्यादा बच्चा ज़्यादा केला, कम बच्चा कम केला, ठीक है। तो ये हो गया अनुक्रम विचरण। हम लिखेंगे यहाँ एक्स और वाई, एक्स और वाई अनुक्रम, अनुक्रम विचरण, अनुक्रम विचरण में है। यहाँ एक्स और वाई अनुक्रम विचरण में है, कैसे? तो एक्स बढ़ रहा है तो वाई भी बढ़ रहा है, एक्स कम रहा है तो वाई भी कम रहा है, इसलिए अनुक्रम में विचरण में है, क्योंकि एक बढ़ रहा है तो दूसरा भी बढ़ रहा है, एक कम रहा है तो दूसरा भी कमेगा। जैसे बच्चा बढ़ेगा तो केला भी बढ़ेगा, बच्चा बच्चा कमेगा तो केला भी कमेगा, यानी अनुक्रम विचरण में है। तो अनुक्रम विचरण का सूत्र क्या होता है, एक्स वन बटा बाई वन, एक्स वन बटा बाई वन बराबर एक्स टू बटा बाई टू, यानी एक्स वन बटा बाई वन बराबर एक्स टू बटा बाई टू, ये होता है सूत्र जब अनुक्रम विचरण में हो एक्स और वाई तब। तो देखिए एक्स वन बटा बाई वन बराबर हो जाएगा एक्स टू बटा बाई टू के, अनुक्रम विचरण में है एक्स वाई, तो एक्स वन कितना है पाँच बच्चे, बाई वन है आठ, एक्स टू है चालीस और बाई टू निकालना है, तो एक्स वन कितना है पाँच, बाई वन है आठ, एक्स टू है चालीस और बाई टू निकालना है, ठीक है। तो पाँच बच्चे आठ केला, चालीस बच्चे कितना केला, यानी बाई टू निकालना है।
तो इसको हम अब तिरछा गुना करेंगे तो हो जाएगा, तो इसको इस तरह लिख लेंगे, पाँच गुना बाई टू, पाँच गुना बाई टू बराबर चालीस गुना आठ। तो तिरछा गुना कर लेंगे, जब इस तरह का इस तरह रहे तो क्या करते हैं, तिरछा गुना कर लेते हैं, तो पाँच गुना बाई टू हो जाएगा और आठ गुना चालीस, यानी पाँच गुना बाई टू और चालीस गुना आठ, तो पाँच गुना बाई टू बराबर चालीस गुना आठ, इस तरह लिख लेंगे। अब यहाँ पे अतः बाई टू बराबर कितना हो जाएगा, बाई टू बराबर हो जाएगा चालीस गुना आठ बटा पाँच। तो बाई टू के साथ पाँच गुना में है, बाई टू के साथ पाँच गुना में है, तो पाँच को अगर बायां से दायां तरफ भेजेंगे तो भाग में हो जाएगा, यानी बाई टू बराबर क्या हो जाएगा, चालीस गुना आठ बटा पाँच, पाँच भाग में आ जाएगा। अब पच्चीस अठी चालीस, पच्चीस अठी चालीस काट लेंगे तो अठी अठी कितना हो गया, चौंसठ, यानी बाई टू बराबर कितना आ गया, चौंसठ केला, चौंसठ केला इसका उत्तर हो जाएगा। तो इसका मतलब हुआ कि पाँच बच्चे में आठ केला, तो चालीस बच्चे में कितना केला देना होगा, चौंसठ केला। ठीक है, इसका उत्तर हो जाएगा चौंसठ। तो इसको हम इस तरह भी समझेंगे। अब पाँच बच्चे में आठ केला, तो चालीस बच्चे में कितना केला देना होगा, चौंसठ केला, यानी बाई टू बराबर कितना आ गया, चौंसठ केला। तो इस तरह इसको हल करेंगे।